जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज की इस महत्वपूर्ण क्लास में, जिसमें हम चर्चा करने जा रहे हैं बजट के बारे में। जी हाँ, वही बजट जो कि जब आप कहीं ट्रिप को प्लान कर रहे होते हैं तो बजट को रखकर, बजट को ध्यान में रखते हुए अपनी ट्रिप का प्लानिंग करते हैं। जब आप मार्केट के अंदर पहुँचते हैं मोबाइल को ख़रीदने के लिए, लैपटॉप को ख़रीदने के लिए, कैमरा को ख़रीदने के लिए, तो दुकानदार का सबसे पहला प्रश्न आपसे यही होता है कि मैम या सर आपका बजट क्या है, आपकी बजट की रेंज क्या है। तो हम उसी बजट के बारे में जानने की कोशिश कर रहे होंगे, लेकिन हम आज जिस बजट के बारे में बात करने जा रहे हैं वह है सरकार के द्वारा जो बजट पेश किया जाना है बजट सेशन के अंदर। क्योंकि आप लोगों को जानकारी मिल चुकी होगी अब तक कि हमारी पार्लियामेंट का जो है बजट सेशन जल्द ही स्टार्ट होने वाला है। 31 जनवरी से लेके 16 अप्रैल तक हमारे पार्लियामेंट का सेशन होने वाला है और जिसको हम बजट सेशन के नाम से भी जानते हैं। साथियों, बजट सेशन के अंदर हमारे कौन इस बजट को पेश करता है जानेंगे आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले हमें सबसे पहले ये जानना जरूरी हो जाता है कि आखिरकार हम आज जिस शब्द के बारे में बात कर रहे हैं, बजट के बारे में, आखिरकार वो होता क्या है। देखिए, बजट जो होता है एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है, सरकार के द्वारा रिलीज किया जाता है। वित्त मंत्री जो होती हैं हमारी, अभी हाल फिलहाल में निर्मला सीतारमण जी हैं, तो उनके द्वारा इस बजट को पेश किया जाएगा संसद के अंदर। अच्छा, अब जब संसद के अंदर पेश किया जाएगा तो सबसे पहले हम बजट को समझते हैं। देखिए, बजट जो होता है सरकार के द्वारा एक एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता है कि आने वाले एक साल के अंदर हमारे इनकम के सोर्सेस क्या होने वाले हैं, हमारे खर्च होने के जो स्रोत हैं या खर्च हमें किस चीज़ के ऊपर रुपया जो है, जो हमें इनकम है उसको हमें किस किस सेक्टर्स के अंदर खर्च करना है, तो वो सारी जो प्लानिंग होती है एक साल की, तो उसको हम बजट के अंदर रखते हैं कि मतलब हमारी सरकार की जो भी इनकम के सोर्सेस हैं और जो एक्सपेंडिचर के सोर्सेस हैं, तो उनको जो डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है उसको हम बजट के नाम से जानते हैं। इसको जो प्रिपेयर किया जाता है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा किया जाता है। और इसकी साथ ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ही जो है, वित्त मंत्रालय जो है सिर्फ और सिर्फ वही इसको बनाता है। इसके साथ साथ नीति आयोग का जो कंसल्टेशन होता है वो भी लिया जाता है, और साथ ही साथ जो अदर कंसर्न मिनिस्ट्रीज होती हैं, जो भी अदर मंत्रालय होते हैं, उनको भी इसमें सम्मिलित किया जाता है बजट मेकिंग के प्रोसेस में। इसके साथ साथ जो बजट जो डिवीज़न होता है इसको डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स, जिसको हम डीईए के नाम से जानते हैं, वो एक नोडल बॉडी होती है जो कि पूरी की पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल होती है कि बजट को बनाने के लिए एक डीईए नाम की जो संस्था होती है वो पूरी तरीके से जिम्मेदारी होती है, जिम्मेदार लेती है कि बजट की जो प्रोसेस है वो वहीं से स्टार्टिंग की जाती है। और जो आप लोगों को बजट जो देखा देखने को मिलता है एक फरवरी के दिन जो हमारी Finance Minister पेश करती है संसद के अंदर, तो ऐसा तो है नहीं कोई भी चीज़ एक दिन के अंदर बन जाती है, उसको बनाने के लिए काफ़ी समय का अवधि समय देना पड़ता है। किसी भी चीज़ को, किसी भी साम्राज्य को खड़ा करने के लिए या किसी भी चीज़ को बनाने के लिए समय लगता है। तो उसका जो समय होती है, जो बजट बनाने की जो प्रक्रिया होती है वो अगस्त सितंबर के महीने से स्टार्ट हो जाती है। और उस बजट को बनाने के लिए जो आप एक कागज़ देखते हो तो उसको बनने के लिए छः महीने से पहले की मेहनत लगी हुई होती है वित्त मंत्रालय के द्वारा। जो भी वहाँ पर ऑफिसर होते हैं उनकी जो होती है वो ये सारी मेहनत करते हैं और बजट को लेके आ रहे होते हैं। तो साथियों, बजट के बारे में हम कुछ थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं कि आखिरकार ये बजट शब्द जो है किस तरह से प्रचलन में आया और हमारे संविधान में तो बजट वगैरह का नाम इस्तेमाल नहीं किया गया है, तो आखिरकार इसको बजट का नाम कैसे पड़ा। देखिए, आप लोगों को पहले से पता हो रखा है कि हम जो है एक लंबे साल तक गुलामी रहे हैं अंग्रेज़ों की। तो जो पहला बजट जो पेश किया गया था उसको 7 अप्रैल 1860 को जेम्स विल्सन के द्वारा ब्रिटिश संसद के अंदर पेश किया गया था। ये एक बिजनेसमैन आदमी थे जिन्होंने भारत का पहला बजट पेश किया था, क्योंकि उस समय हम जो थे अंग्रेज़ों के गुलाम थे, तो ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर इंडिया का जो बजट था वो पेश किया गया था 7 अप्रैल 1860 के अंदर। उसके बाद जब हमारा आज़ाद भारत हुआ 26 नवंबर 1947 को हमारे जो वित्त मंत्री थे जिनका नाम था आर के षणमुखम चेट्टी ने आज़ाद भारत का पहला बजट पेश किया था। कब पेश किया था? 26 नवंबर 1947 को आर के षणमुखम शेट्टी के द्वारा आज़ाद भारत का पहला अपना बजट पेश किया जाता है। इन सारे चीज़ को आप नोट्स कर सकते हैं क्योंकि आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो जाते हैं। साथियों, थोड़ा सा और बात करते हैं कि दरअसल जो बजट शब्द है वो बजट ऐसा नहीं था। बजट को हम बोलते हैं, एक फ्रेंच शब्द है और बुगेट शब्द से इसको लिया गया है। इसका मतलब होता है चमड़े का थैला या बक्सा, तो इसको हमने वहाँ से लिया हुआ है। बजट को मतलब संविधान के अंदर बजट नहीं है, संविधान के अंदर एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का शब्द का जिक्र किया गया है, लेकिन एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हम इतना लंबा शब्द ना बोलते हुए हम क्या बोलते हैं, सिर्फ और सिर्फ बजट बोलते हैं। और शायद फिर उसको हमने वही टर्मिनोलॉजी बना रखा है, BudgetSession भी आ गया फिर, तो इस तरह से फिर हमने बजट के बारे में जानने की कोशिश की है। साथ ही थोड़ा सा और इसके फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। दरअसल क्या होता था, जब अंग्रेज जो लोग थे वो बजट पेश किया करते थे हमारे सामने, तो जो अंग्रेज जो थे वो क्या करते थे, बजट को पेश किया करते थे भारत की संसद के अंदर। तो उसका जो टाइमिंग हुआ करता था वो शाम के 5 बजे हुआ करता था, क्योंकि जब हम ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो इंडिया के अंदर जो टाइम है वो ब्रिटेन से या यूके से साढ़े पाँच घंटे आगे चलता है। That means plus five thirty G M T जो है वो आगे चलता है। और ब्रिटेन के अंदर जब 12 बजते हैं और इंडिया के अंदर जब पाँच साढ़े पाँच हो रहे होते हैं तब वहाँ के अंदर 12 बज रहे होते हैं। तो इसलिए जो ब्रिटेन के लोग हैं वो रेडियो के ऊपर सुन सकें उस बजट का प्रसारण को, इसलिए जो भारत के अंदर जो बजट था वो शाम के साढ़े पाँच बजे पेश किया जाता था। लेकिन इसको, इस प्रक्रिया को अंदर काफ़ी ज़्यादा बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव किया गया और 2001 के अंदर जब अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी तब उस समय पहली बार जो बजट था वो सुबह 11 बजे भारतीय समय अनुसार पेश किया गया, क्योंकि उस समय की गवर्नमेंट को लगा कि वो तो जो प्रक्रिया थी वो अंग्रेजों के, अंग्रेजों ने अपनी सहूलियत के लिए बनाई हुई थी, तो हम उस सहूलियत को क्यों इतनी देर से फॉलो करते हुए चले आ रहे हैं। इसलिए उन्होंने अब एक अपनी जो बजट का जो प्रोसेस थी उसको चेंज किया और सुबह के 11 बजे फिर उन्होंने पेश करना स्टार्ट किया। इसके साथ ही एक बड़ा मेजर चेंज किया गया था दरअसल क्या होता था इससे पहले Economic Survey जो होता था आपका, Economic Survey बजट के साथ पेश किया जाता था। लेकिन फिर क्या होता है, Economic Survey को बजट से एक दिन पहले पहले पेश किया जाने लगा। Economic Survey, वही Economic Survey की बात कर रहा हूँ जो कि जो कि सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है Economic Survey. तो 1960 के अंदर पहली बार Economic Survey बजट से एक दिन पहले आया था और तब से लेके आज तक Economic Survey जो है वो एक दिन पहले ही रिलीज होने लगा है। साथियों 2016 के अंदर पत्रकारों के लिए कोई भी बजट नहीं छपा था, क्योंकि उस समय के जो वित्त मंत्री अरुण जेटली साहब थे उन्होंने यह कहकर बात बढ़ाई थी कि इससे क्या होगा, एनवायरनमेंट के अंदर जो पॉल्यूशन होता है तो वो थोड़ा सा कम होगा। और साथ ही साथ इसके अंदर एक बात और है कि हिमाचल प्रदेश जो है एक पहला राज्य था जिसके अंदर साल 2015 के अंदर पेपरलेस बजट पेश किया गया था और इसके तहत हिमाचल प्रदेश ने 15 करोड़ रुपए बचाए थे। सोच रहे हो ना आप, 15 करोड़ रुपए बचाए थे उन्होंने पेपरलेस बजट पेश करते हुए। और 2020 के अंदर पहली बार आपका पेपरलेस बजट पेश किया गया था जो कि Union Budget होता है। और इसके साथ ही 2017 के अंदर Railway Budget को Union Budget के साथ मर्ज कर दिया गया था। साथियों Railway Budget पहले क्या होता था, हमारा जब देश आज़ाद हुआ तो उस समय क्या होता था, Railway Budget अलग आता था और जो Union Budget होता था, जो आम बजट होता था वो अलग आता था। ठीक है, तो ऐसा जो प्रक्रिया थी 2017 के अंदर Union Budget और रेल बजट को दोनों को मर्ज कर दिया गया और दोनों बजट फिर एक साथ पेश होने लगे। इसके साथ एक चीज़ और निकल के आई थी, 2018 के अंदर पहली बार देश के अंदर कोई भी सामान बजट के साथ आने से महँगा नहीं हुआ, क्योंकि उस समय क्या हो चुका था, जीएसटी काउंसिल आ चुकी थी और जीएसटी काउंसिल जो होती है फिर उसने महँगाई का जो कार्य था वो सरकार से ले लिया और सरकार के पास क्या बचा, सिर्फ और सिर्फ कस्टम ड्यूटी बची, इनकम टैक्स बचा, तो ये सारी चीज़ें थी सरकार के पास बची। और जो महँगाई वाला जो काम था वो सरकार ने किसके हाथ दे दिया था, जीएसटी काउंसिल के हाथ दे दिया था। थोड़ा सा और आगे जानने की कोशिश करते हैं कि एक ब्लैक बजट नाम का एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है। तो ब्लैक बजट और वाइट बजट एक होता है या ग्रे बजट होता है। तो ब्लैक बजट को हम थोड़ा सा जानेंगे कि जब हमारा डेफिसिट जो होता है वो जब हम घाटे में चल रहे होते हैं तब उसको हम बोलते हैं ब्लैक बजट के नाम से। अच्छा, हमने बजट के बारे में कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ को तो जान लिया है, अब थोड़ा सा हम जानते हैं कि आखिरकार इसकी प्रोसेस क्या होती है। इस बजट की जितनी देर से हम बात कर रहे हैं आखिरकार उसको बनने के लिए प्रक्रियाएँ क्या-क्या फॉलो करनी होती हैं। तो देखिए, बजट की जो प्रोसेस होती है वो हमने आपको पहले ही बता रखा है कि छः महीने पहले से उसका बनना स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहले क्या होता है, जो वित्त मंत्रालय होता है, Finance Ministry होती है, वो क्या करती है, सर्कुलर नोटिस करती है, सर्कुलर जारी करती है सारी मिनिस्ट्रीज़ के अंदर। अच्छा, अब उस सर, उस मिनिस्ट्री जो Finance Ministry है वो सारी मिनिस्ट्रीज़ के अंदर एक सर्कुलर भेजती है और उनसे कहती है कि आपके जो भी आने वाले साल के लिए प्लान्स हैं, खर्चे हैं, उसकी आप एक लिस्ट बनाकर हमको दे दीजिए। ठीक है, और मिनिस्ट्री जो है अपनी अपनी डिमांड्स को भी इस सर्कुलर के तहत अपनी इस भेजती हैं और साथ ही साथ ये भी मांगा जाता है इस सर्कुलर के तहत कि पिछली साल उस मिनिस्ट्री ने कितना रेवेन्यू जनरेट किया है और कितना उसने जो रेवेन्यू जनरेट किया है उससे खर्चा कितना किया है। तो ये सारी चीज़ जो होती है इस सर्कुलर के तहत की जाती है। दूसरा स्टेप जो होता है इसके तहत कंसल्टेंट्स ऑफ प्रपोजल्स रिसीव्ड। अच्छा, अब सारी मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा सर्कुलर, Finance Ministry ने सर्कुलर भेजा, अब उस सर्कुलर का जवाब आया सारी सारी मिनिस्ट्रीज़ के अंदर। अब जब Finance Ministry के पास सारे सर्कुलर्स का जवाब आ जाता है तो अब क्या होता है, उनके ऊपर कंसल्टेशंस होता है। जो भी हमारे फाइनेंस मिनिस्टर्स के ऑफिसर्स होते हैं वो क्या करते हैं, मिनिस्ट्रीज़ के अंदर और जो उनके डिपार्टमेंट्स होते हैं उनके अंदर कंसल्टेशन की प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं और किन किन चीज़ों को हमें इस बजट के अंदर शामिल करना है उनको अप्रूवल दिया जाता है इस कंसल्टेशन सेकंड प्रोसेस के अंदर। अच्छा, अब ये दो प्रोसेस हो चुके हैं, पहला Finance Ministry द्वारा सर्कुलर जारी हो गया, दूसरा कंसल्टेशन हो गया। अब तीसरे नंबर की जो बारी आएगी वो अलोकेशन ऑफ रेवेन्यूज़ की बारी आएगी कि मतलब इनको खर्चा, पैसा दिया जाएगा ना भाई, बिना पैसे के तो कुछ नहीं होता है। तो पैसा जो दिया जाता है वो इसका दिया जाता है Finance Ministry जो होती है सभी मंत्रालयों को उनके उनके रेवेन्यूज़ जो होते हैं कि आने वाले एक साल के अंदर भाई तुमको इतना पैसा दिया जाएगा, तुम्हें अपना मंत्रालय इतने एक साल के अंदर इतने पैसे से ही चलाना है, अब आप अपनी प्लानिंग उस हिसाब से करिए। तो ऐसा जो होता है रेवेन्यू के हिसाब से दिया जाता है। अच्छा, अब उसके बाद जब हमें पैसा मिल गया, अब उससे पहले क्या होती है, प्री बजट मीटिंग होती है। Finance Minister जो होती हैं वो खुद इस मीटिंग को करती हैं और सारे स्टेक होल्डर्स जो भी होते हैं। अच्छा, अब मैंने एक टर्म इस्तेमाल किया है स्टेक होल्डर्स, तो ये स्टेक होल्डर्स कौन-कौन से आ जाएंगे, जो भी बैंकर्स होते हैं, जो भी स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट्स होते हैं, ट्रेड यूनियंस होते हैं, तो ये सारी बैठती हैं Finance Minister के साथ और प्री बजट मीटिंग को करती हैं और उस बजट की मीटिंग को काफ़ी अच्छे से तरीके से किया जाता है। उसके बाद फिर बजट की प्रिंटिंग सेरेमनी होती है। अच्छा, प्रिंटिंग सेरेमनी से पहले क्या होता है, प्रिंटिंग सेरेमनी से पहले हमारे यहाँ क्या होता है, कोई भी जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत में कोई भी शुभ कार्य करने से पहले मीठा खाने की रस्म होती है, ठीक है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है, ये मीठा खाने की जो रस्म होती है इसके अंदर क्या किया जाता है, जो Finance Ministry या Finance Minister के जो ऑफिसर्स होते हैं वो बड़ी सी कढ़ाई में एक हलवा बनाया जाता है और उस हलवा की जो खाने की जो प्रक्रिया होती है तो उसको हम बोलते हैं हलवा सेरेमनी। तो ये हलवा सेरेमनी जो होती है बजट की प्रिंटिंग के साथ ही होती है और इसके साथ ही ये देख सकते हैं बड़ी सी कढ़ाई के अंदर निर्मला सीतारमण जी, अनुराग ठाकुर जी और ये Finance Minister के कुछ ऑफिसर्स जो हैं वो खड़े हुए हैं और हलवा सेरेमनी क्यों किया जा रहा है। ये एक तरीके से रिचुअल सा है क्योंकि कोई भी भारत के अंदर कोई भी शुभ कार्य किया जाता है तो मिठाई के साथ किया जाता है। तो ये तो इतना बड़ा शुभ कार्य है, इसके अंदर 140 करोड़ लोगों का भविष्य जो है वो एक साल के लिए कैद हो रहा है इस कागज़ के अंदर, इस बजट के अंदर। तो इतनी बड़ी रेस, इतनी बड़ी जब प्रक्रिया हो रही है तो उसके लिए ये रिचुअल जो किया जाता है। उम्मीद करते हैं यदि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। और ये छठवां जो होता है, आखिरी कार्य जो होता है, इसमें क्या क्या किया जाता है, Finance Minister जो होते हैं वो बजट को प्रेजेंट कर देते हैं आपके पार्लियामेंट के अंदर। अच्छा, अब पार्लियामेंट के अंदर अब बजट आ जाता है। अब बजट के अंदर फिर क्या होता है, उसके ऊपर डिस्कशन होता है, है ना, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो। फिर उसके बाद लोकसभा राज्यसभा से अप्रूवल मिलता है उस बजट को और फिर उसके बाद राष्ट्रपति उसके द्वारा ऊपर हस्ताक्षर करते हैं और फिर वो बजट जो होता है एक तरीके से पूरी तरीके से मान्य हो जाता है और अप्लाई हो जाता है। उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन समझ में आया होगा। सेशन समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं आपसे बहुत जल्द। तब तक के लिए जय हिंद।